एनकी है ऑगे बड़े थे हम लोग चार्ज में थे हम लोग तो क्या कैंसेक्षांज कर लेते हैं और कुछ डाउट वी लेते हम अभी लेंगे हैं तो सेक्षिंटि सेवन बच्छों क्या था डूटी ऑफ कंपनी तू रिजिस्ट रिचार्ज करवाना पडता है 30 days of creation है ना 30 उसके बाद extra 30 करें लिया और इसके बाद तुमको extra 60 मिलेगा 30 plus 30 plus 60 करें लिया starting 30 days में किया तो normal fees अगले 30 दिनों में किया तो additional fees उसके बाद फिर अगले 60 दिनों में किया तो add value room fees 77 CHG1 था form CHG1 application करने के लिए तुमको वो file मिल गया PDF मिल गया सभी को बच्चो अगे बढ़ते है देन 78 बच्चो कौन चार्ज करवाएगा चार्ज होल्डर मनला bank letters से अगर company भूल गई है या फिर नहीं किया time के अंदर देन bank बच्चो कर सकती है register the charge CHG है ना CHG2 था I think certificate CHG2 था certificate of registration of charge है ना और जो भी खर्चा हुआ है bank can recover from the child from the borrowing company 78 वो था 17 77 79 79 ने क्या कहा कि 77 विल अप्लाइं सब्सक्राइब से फॉलो करने है in two cases section 79 की सब्सक्राइब से दो किसे बच्चो क्या है कि किसी ने charge property खरीदा संबड़ी और कोई company ने charge property खरीदा बच्चो तो for that reason वो company को जिसने जो property खरीद रहा है उसने intimate करना चाहिए ROC को about modification of charge correct है that is point number one that is first case second case क्या है कि between दो दो parties only कौन दो parties borrowing company और Mac इनके बच्चों बीच में दोनों में कुछ ना कुछ changes हो चुके कुछ उनका agreement modify हुआ है yes तो modification अगर रहा then yes you can again you'll have to apply to ROC कि भाई देखो हमारे समें modification changes हो गए है कुछ examples देखे थे बच्चों हमने modification करेंगे है ठीक है 77 77 77 हो गया 80 वरी इंपना section date of notice of charge तुम्हारा charge create हुआ बच्चों से कुछ कुछ लेना जाना नहीं है तुम्हारा चार्ज हुआ है क्या यह important है बच्चों complete that के साफ से तो public हिसाफ से बच्चों कब माना जाए public हिसाफ से कब माना जाए कि चार्ज रिजिस्टर हुआ है जब तुम्हारा प्रप्रपटी को पर चार्ज है जब चार्ज रिजिस्टर करवा और उसी के साथ वह बाणा जाएगा कि हाँ बए अक्च्चन में चार्ज रिजिस्टर है या फिर उसके बाद हम लोग कहेंगे पॉब्लिक नॉलेज है समझा अब पॉब्लिक नॉलेज हुआ या फिर जब चार्ज रिजिशर किया उसके बाद अगर तुमने फिर भी चार्ज प्रॉपरटी खरीदा तो यह तुम्हारे खुट की गलती है पॉब्लिक नॉलेज बन गया वो अब पॉब्लिक नॉलेज बनने के मिलने के बाद पॉब्लिक नॉलेज होने के बाद भी अगर तुम प्रॉपरटी खरीद रहे हो यह चार्ज प्रॉपरटी है तो इसमें तुम्हारे खुट की गलती है हाँ या ना डिएट इन कुछ कह तुमारे काम नहीं था इडिज्ट रप चार्ज आफ रोसी A2, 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 A3, तुम्हारा बत्चो इस तुमारा 77, 78 की साथ सही है, के सिम्मिलर है, 782, A3, A2, A3, A2, A3, साथ इस अपनिया, कॉन गाया बत्चो रोसी के पास company, कि तुम्हारा चार्ज रोस आपार्ट रम बार्रिंग कंपनी छोड़ के कोई और गया बच्छ रोसी के बास बोलने के लिए कि ये चार्ज खतम हो चुका है समझ रहे हो तो रोसी तो रोसी दोनों पार्टी इसको इंटिमेट कर देगा और रोसी विल कीप और क्या बोलते हैं एविदेंस कि हां भई ये चार्ज अक्चल में खतम हो चुका है हाँ ना बच्छो देन हम लोग ने एक भी तुम्हारा और किया तो 84 वालो कौन सा वालो तुम्हारा अपॉइंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट हुँ, हैना everybody yes, यहां तक हमारा हो चुका था all right, modification of charge की बारे में बात करें चलेगा, कहा गया हमारा 78 यह बाला, चलेगा sorry, 78, ने, 78, 79 79 79, ready बच्चो इसमें डाउट था तुमको examples of modification of charge हैना, कि अपने बीच में borrowing company और bank के बीच में बच्चो तो कुछ changes हुए है, हैना everybody तो धेहन देना, क्या था कि तुम्हारा CC बच्चो CC limit यादा रहा cash credit limit, increase or decrease loan come on, बच्चो increase or decrease change in repayment, schedule of the loan 5 साल का loan, 7 साल करवा दिया, 8 साल करवा दिया extra EMI कम करके loan tenor जादा बढ़वा दिया change in rate of interest, increase or decrease right, partial release 5 property को बच्चो मिला के तुम्हारा charge register था तुमने बहुत साल वैसे loan repay कर दिया है तो तुमने एक हद दो तुम्हारे properties release करवा दिया, that is partial release okay, then ये induction वाला case समझाता है बच्चो induction की bank और बच्चो दो-चार बैंकर को एक साथ लेकर आगे बोला कि हाँ अपन मतलब यह लोन को सभालते हैं ये यादर ने induction वाल कंसोर्शियम everyone remembers this तुम्हारे इंशर्स सेक्टर में और बैंकिंग सेक्टर में बच्चो कंसोर्शियम चलता है when the bank or the insurance company doesn't want to take too much of risk they distribute the risk and whether modification is by seeding seed मतलब क्या होता है seeding is like give up okay give up then परीपसू क्या होता है परीपसू equal level okay give up बच्चो equal level का charge okay everybody दिलियो अब उन्हें टेक्सबूक में शायद इतना ही लिखाता शायद तो इसलिए तो इसलिए टेक्सबूक में अपने टेक्सबूक में अपने जादा दिया है okay this is for your understanding only तो पर बच्च है कहीं आपे टेक्सबूक ICI का यह तो बच्च है ना एक हाँ check करो I have they given you 79 में है check करो when this is c did the charge holder will become a second charge holder and as such his right entitlement will be subject to full satisfaction of the first charge holder's claim यह नहीं समझा था I'll give you an example मान लो A है B है C banks है यह banks है ठीक है बच्चो banks और ने कोई Z limit का बच्चो लोन दिया हाँ यह ना बच्चो clear delivery everybody इसने 100 रुपे का दिया रहेगा इसने 300 का दिया रहेगा बच्चो और इसने 200 का तो 1-3-2 का ratio है बच्चो हाँ या ना everybody okay उतने amount का loan देके रखा है अब फिलाद बच्चो यह परीबस है मतलब क्या है यह यह equal level पे है फिलाद अगर मान लो कितने का loan देहाई है 600 का loan है और Z could not repay the amount यस चलिया पर मान लो उसका जो भी assets था I'm just giving example कि 400 रुपे का हमारा asset जो भी रहेगा recover हुआ है कुछ बात समझी obviously Z could not repay the amount यह सिलिया तो हमने assets बेज दिये यह फिर हमने recover करवाय डिमांड किया और इतने का हम पैसा recover करवा पाए अब 400 बच्चो आया है पैसा तो कैसे distribute होगा बच्चो 400 रुपे का 1-3-2 के ratio में 1-3-2 के ratio में बात समझी everybody yes चलिया हाँ पर अगर उनके पीश में पर अगर उसने बच्चो give up कर दिया कि इसने A ने अपना जो था give up कर दिया equal परीपसो यहाँ समझ रहे हैं परीपसो charge तो क्या होगा अब बच्चो क्या होगा B और C में 3-2 का ratio हो जाएगा B और 3 वो तो छोड़ दो B और C का तो हो गया B और C को जो अपना recovery मिल जाएगा या अपना पैसा मिल जाएगा उसके बाद का priority किसको दिया जाएगा A को check here जो भी है charge holder कौन A अपने example में will become a second charge holder मतलब वो line में पीछे चला गया and as such his right will be subject to full satisfaction of the first charge holders claim मतलब क्या बच्चो अब जो भी हम लोग assets recover कर रहा पाए थे तो पहले B और C को दिया जाएगा उसके बाद तो अगर कुछ बच गया तो जाएगा बच्चो A के पस understood ले रहा भी कुछ अभी 400 पर कम example तो इसमें in this case A को कुछ नहीं मिल रहा बच्चो B और C को पूरा नहीं मिल रहा है पर कि मान रो उसका बहुत सारे हम लोग assets recover कर रहा पाए है ना जो भी लेगा 800 पर का हम लोग assets recover कर रहा पाए in totality in totality कि तुमारे secured और as well as unsecured creditors रहने वाले at least तुमारा charge register है तो तुम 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 सेक्योडर सेक्योडर माने जाओगे है ना तो क्या होगा B और C का अपना हो चुका क्या yes उसके बाद फिर बच्चो A को दिया जाएगा understood all of you अगर मैं यहां पर थोड़ा से example complex करता हूँ अगर ध्यान जाना थोड़ा से example में complex करता हूँ मैं यह जान मुस्के बच्चो शाड़े 500 लिखता हूँ चलेगा क्यों शाड़े 500 कि भी और सी को बच्चो कितना मिल जाएगा 500 एक बच्चो 100 रुपे मिलेगा कि अभी उसका खुद का understood everybody अगर वो उनके साथ रहता था उनके level पे देन वो ratio में जाता था 132 अब बच्चो उसने उसका give up कर दिया रहा है फिर whatever that point is कि उसका परीपसर चार्ज खतब हो चुका है बच्चो वो पीछे चला जाएगा बोलो समझा बच्चो मुझको बताओ फटाफट clear हुआ ओके अक्षेता good आगे बड़े बच्चों लोग तुम कहां तक पहुंचेते 82 में हो गया अपना अपना यह चुका था ठीक है कंपनी को करना पड़ेगा और उसी भी रखता है कंपनी को भी रखना है ठीक है CAG7 कहां पर रखेंगे आरो पर, रिलिश्वर ऑफिस पर है न बच्चो shall include there in all charges as well as floating charges all charges as well as floating charges affecting any property or assets of the company and any of its branches किसकी बात करें बच्चों हम लोग कंपनी खुद भी अपने पास एक internal पर एक document रखेंगे क्यों कि खंपनी तो बच्चों पाच मात दजस बैंक से बच्चों लोन लेंगे न हां न तो हम थोड़ी अलग अलग बैंक के पास जाने वाले है कि बताओ हमको दिखाओ इसके records क्या है तो यह पर company के उपर जिम्में तरह डालगी तुम भी तो तुम्हारे कुद के record maintain करो कि कौन से कौन से bank से तुमने क्या क्या मूट लिया है और उसके आंगे से तुमने क्या security दिया तो company बच्चों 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 क्या के details है उसके साथ क्या रहेगा बच्चों उसका original agreement का copy कुछ समझना है कि नहीं यह तुमको याद आ रहे है का कौनसे instrument की बात कर रहे है कि तुमको याद आ रहे है यह इसे instrument बच्चों के बीच में agreement सा sign between the borrowing company and the bank याद आ है ना जिसके basis पे यह loan दिया गया है और यह security create कर रहे है हम लोग security create करना करने को टाइम है और बच्चों जो एक agreement कर आख ले ले लिए that agreement is called as instrument copy of the instrument है ना instrument मतलब तो तुम्हारा बस एक document है आगे का फिर से time pass है इंटरी जिस्टेर शाल भी authenticated वाज़ा और बच्चों डिरेक्टर और CS और इनी authorized person duly appointed by the board या फिर authorized by the board वो कुछ खास नहीं छोड़ दो यह कभी question फालद को question यह फालद को question में स्टार्ड माग करकर रख तो कुछ कुछ या वे numbers है फिदेट्स इन्टरी यहां पर किया उसका इंस्रुमेंट भी जोड़ना है हमको इंस्रुमेंट भी बच्चों साथ में रखना है तो रजिश्टर पर्मन रहेगा एंद इंस्ट्रुमेंट क्रिएटिंगा चार्ज और मॉडिफिकेशन बच्चों अलसो शाल भी प्रिजर्वड फॉर एट यह फॉर देट ऑफ साथिस्फैक्शन अफ चार्ज दस साल बन पंदरा साल बीस साल चला रहेगा तो भी जब खत अल्राइट आगे बढ़ू मैं तो कुछ बहुत कुछ खास समने वाले समें है नी तुमको डेट याद रखने है रखने है रजिश्टर पर्मनेंट इंस्ट्रुमेंट एट यह समने डेट आफ साथिस्फैक्शन एवरीबड़ी ओके आगे बढ़ता है अपर यह हमारा लैंड है उसको ही मॉट गेज किया है या फिर बिल्डिंग है या फिर कोई मशिनरी बला यह यहाप ही विकन exactly identify किसकी against charge created किया गया है यह चलिए everybody अगर वो asset मान लो planning machinery building या फिर land कुछ भी है destroy हो गया for any purpose okay because of any reason destroy हो गया तो मतलब बच्चो completely क्या हो गया तुम्हारा गया हो charge इसके उपर का तो यह पर identified asset की पीछे बच्चो charge created हो रहा है that is called as fixed that is one point of view another बच्चो point of view वो जो planning machinery है building है land है उसका valuation बच्चो रोज fluctuate होता है कि valuation रोज fluctuate होता है increase decrease increase decrease increase decrease यह उसका quantity बच्चो कम हो रहा है कि उसका रोज कम जादा कम जादा कम जादा नहीं है ना so it is inner way बात करो but floating charge is against is against such asset जिसका valuation रोज change हो रहा है और वो change क्यों हो रहा है बच्चो कम बच्चो quantity consumption भी रोज का रोज change हो रहा है very simple example बच्चो बच्चो will be on this stock हाँ ना clear हो नो बच्चो बता हूं बच्चो stock उसका value will change because quantity will also change stock बच्चो day-to-day basis pension जोता है no doubt about it तो कब कितना raw mental लगेगा कब कितना FGA business उस नेकलेगा भार तुम्हारी साब से वो है ना और दुसरा तुम्हारा बच्चो रहेगा book debts bad dates नहीं बोल रहा हूं बच्चो मैं book debts कर रहा हूं book debts बच्चो दूसरा नाम क्या है इसका data यह भी तुम्हारा बच्चो receivables ही है हाई या ना करें दॉर नो अब जो receivables है यह से लिया इवन बच्चो उसके पूर में तुम charge create कर रहे समझा बच्चो सब पैसे आने वाले ना इसमें तुम को stock को बेशना पड़ेगा यह भी पैसे आने वाले है इन दाट कि बच्चो bank can send notice और freeze the bank account also of the borrowing company तुमारे जो पैसे आने वाले हम recover कर वा लेंगे अब यह रोज के रोज बच्चो डेटेस किसे ने नाया कोई माल लिया payment कर दिया तो रोज तो रोज तो रोज अमांट तो बढ़ लेगा ना तुमारा that is what that cannot be identified कि यही डेटर की अगेंस ही हमारे चार्ज है नहीं it is a category ना तो तुमारे डेटर आ रहा है जा रहा है अवान बढ़ रही है घटरी है जब भी तुम स्टॉक बोलते हो जो फिलाल अब फिलाल करन्ट स्टॉक है अगेंस दाट तुमारे मतव चार्ज है पर तो स्टॉक जा रहा है आ रहा है ना it is completely बच्चो फ्लोटिंग means what fluctuating isn't it मैं तो भी तो यह बड़ी को रहा हात मत लगाओ उसके अगेंस चार्ज है नहीं वो तो आएगा उसको WIP होगा फ़जी होगा निकल भी जाएगा वो यह की नहीं बच्चो but it is against this बड़ी को class वो class के अंदर अंदर क्या है वो छोड़ दो समझा है बच्चो और जैसे ही मां लोग कभी भी bank को लगता है कि यह loan repay नहीं कर रहा है reminder भीज भीज के भीज भीज के भीज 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 के in that case now बच्चो the bank will by sending a notice and by legal process floating charge को convert कर वा लेगी into fixed charge अब इसका मितलब क्या हो जाएगा यह जो stock है या फिर data से वो freeze हो गए और freeze हो गए मतलब जो मिल रहा है उसको पकड़ो वहां से वो amount require करवा हो now the company will not be able to use that stock also as such या फिरो किसी को दे नहीं सकती वो stock बेच के बच्चो पैसा require करवाएगी या फिरो data से बच्चो पैसा लेंगे या शेलिए legally समझा चलो आगे बढ़े let's check the fixed charge is created on identifiable properties like land, building, machinery when the charge is created on such a such the charge remains fixed and the boarding company is not permitted to sell it obviously ओओ की fixed charge में though it can use it use them a fixed charge is created by way of mortgage or deposit of title deeds तुमने फिरो अगरिमेंट किया या फिरोडिल तुम्हारे कागजात बच्चो डिपॉजट किये deposit idilities होता है बच्चो बहुत बार यह bank loan, home loan में ऐसे ही होता है घर के कागजात बच्चो बैंक के पास ही रहता है अगरिल वाले assets under fixed charge can be sold only with the permission of the charge holder हमने section तुम्हारे 79 के में भी देख रही है a fixed charge is vacated when the money borrowed against the assets subject to fixed charge is repaid in full ऐसा repay कर दिया तो fixed charge खतम whereas floating charge is done against a class of assets which keeps on fluctuating and changing in value like the stock or data the assets under floating charge keep on changing because obviously वो लो use करिंग जो सको तो कम भी होगा, जादा भी होगा है न बच्चो example of retail showroom will contain numerous articles kept for sale उनका stock की बात करें हम लो the owner of showroom might have borrowed against the security of all the goods in the showroom goods मतलब stock बच्चो yes तो क्या होगा फिर से floating charge ही हो गया but he may still sell or otherwise deal with them तुम्हारा material तो बच्चो बेच पाएगा वो गोड़स बेच पाएगा in the ordinary course of business the buyer will get it the buyer will get it free of charge free of charge मतलब क्यों से आला free of charge pocket में दे रहा है क्या pocket में नहीं न free of any encumbrance encumbrance समझ था क्या बच्चो ओ नला एको मतलब right है ना charge के लिए you can use another word also मतलब तुम्हारे बस understanding के लिए दे रहा हूँ encumbrance और ये बैंक का और बायर का कुछ लेना देना नहीं है okay everybody नहीं समझे तुमको नहीं ये free of charge में ला फुकरण वाला नहीं है ये ये तुम्हारे एक company है और ये bank है और बच्चो जो stock था उसके पर charge था है की नहीं बच्चो ये stock बच्चो ये ने बच्चो किसे और को बेश दिया ना z limited को letter से तो bank बच्चो का z limited से cover करवाएगी क्या free of charge charge मुक्त encumbers मुक्त okay कोई भी right मुक्त किसी का भी बच्चो को उस goods को पर right नहीं आएगा ठीक है without defective title let us say that without defective title title will be good okay sorry example in case of a company which manufactures leather goods the raw material in the form of leather which is subject to subject may be floating charge may be used to manufacture leather goods without seeking any time pass a floating charge remains dormant until it is fixed or crystallized crystallized मनल बच्चो वो fixed बन गया on crystallization ज्यान दे न the floating charge becomes fixed and it's available for realization मतलब बेचना so that the money borrowed is repaid yes चलिया इसको बच्चार मा कर लो कभी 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 short note आए एक-दो माक्या तो आ सकता है crystallization of floating charge में occur when the terms and conditions of floating charge are violated तुमने इंशर्स नहीं करवाया security नहीं रखा payment नहीं किया time to time यह तुमने इस्तॉक बच्चो कई और इस्तामाद कर रहे हो the terms and conditions of oil it or the company stops to continue its business or the company goes into liquidation or the creditors enforce the security covered by the floating charge बच्चो बच्चो बढ़ गए यह भी stock हमको बेशना है तो creditors नहीं बच्चो आपर demand कर दिया है including the bank also in that case stock worker जो भी रहेगा वो सब freeze हो जाएंगे freeze मतब उसका fluctuation चलेगा क्या plus minus use वगर चालेगा क्या नहीं use भी अच्चो भी हम लोग इसको नहीं करेंगे उसको बेचना है हमको और फिर पैसे recover करवाने है है ना everybody तो register of charges can be expected during business hours subject to reasonable restriction by AOA कितने time के अंदर आना है कितने time के अंदर आना है कितने बजी आना है वो सब वो ठीक है और कितने time के लिगों को open रखना है वो register who can check it any member or creditor without any payment of fees member because he is owner creditor बच्चो बच्चो उसका इसमें interest है company में उसको देखना है कितना risk है अभी भी company के साथ हाँ या ना समझा कि नहीं बच्चो कि अभी भी बाकी के कितने creditors है आगे बढ़ो में and any other person देना on payment of fees तो किसको free है बच्चो बस check करना है यहाप है member as well as creditor आगे बढ़ो में punishment for contravention company को बढ़ो अभी कोई भी तुमने आगर चेक करो प्रेटर नॉन कंप्राइस पर प्रोविशन सफ रिडिन रिजिस्ट्रेशन अफ चार्ज 77 फॉलो नहीं किया तो है ना याद आ रहा है ना रिजिस्ट्रेशन अफ चार्ज आगे company को में पाच लाख और किसे न जानम उसके कुछ चुपाया मैंस रिया बच्चो हुआ समझ रहा है कि नी willfully furnishes wrong information suppresses material information तो क्या हो जाएगा बच्चो हम लोग आ रहेंगे क्या they will be liable for fraud intersection 447 understood again very बहुत चेकर बच्चे 447 का इस्तमाल हुआ है तुमको दिखता रहेगा तो everybody भर-भर के बहुत जगा पर है आगे जाओ में बच्चो ratification by CG in the register of charge ratification ये register of charge बच्चो किसका ROC की बात कर रहे हैं ठीक है हमने सेक्षिन बच्चो ठीक से नहीं देखा क्योंकि कुछ syllabus में डिखनी था नहीं बट एटिवन अगर तुम देखोगे इड़ रिच्चो रफ चार इस बीचेट बाइ रोसी इनवे इड़ गवर्मेंट रेकॉर्ड उनली रोसी के पास है तो हाँ है ना पबलिक रेकॉर्ड और गवर्मेंट रेकॉर्ड वगर याद आ रहे हैं है ना तुम लगा इसको follow नहीं किया तो बच्चो तुमको government के पास जाना पड़ता है similarly understand 30 and overall total मिले करो बच्चो 300 क्या बच्चो overall 300 किस की बात कर रहा हूं मैं satisfaction of charge section number 82 check करो check once satisfaction of charge बच्चो कितने दिरों के अंतर हमको intimate करना है government ROC को satisfaction of charge company को खुद 30 days के अंदर can you see that बच्चो within 30 days of satisfaction of charge you have to intimate the ROC clear deal here everybody yes if not within 30 days तो अपने बस total 300 days on on payment of additional fees clear deal here everybody अरे हां या ना चेक करो commercial intimation about satisfaction कितने दिरों के अंदर नहीं हुआ दो बच्चो कितर गया हो हां total 300 days इस चलिया everybody और अगर वो भी नहीं हुआ 3 days की बीश में देन बच्चो तुमको फिर से government के पास ही जाना पड़ता है ROC के पास भी power नहीं है to take it on record clear everybody yes अगर बड़ो में चलिया अपर company has failed to give intimation to ROC of payment or satisfaction of a charge within the time required बच्चो कौन सा वालत so 30 और 300 इसलिए महां पर section number 22 लिख दिया हां या ना तुम लोग भी लिख दो yes चलिया 30 भी है इस वरा 300 भी है एक्स्ट्रावाला additional fees पे करके तुम्हारा वो भी cross हो गया या फिर या फिर there is some omission or misstatement in the charge created, modified, satisfied under section 82 या फिर 83 कुछ omission है या फिर misstatement है ओ करे लियो the central government may order that time for giving of intimation of payment or satisfaction shall be extended 300 दिन था बच्चो 300 दिन तो normal था उससे भी कर्द मुझ जादा लेट हो रहा है लेट हो चुका है so government can give you some extension or as the case may require that the omission or a misstatement shall be rectified understood earlier everybody omission or misstatement shall be what बच्चो rectified clear government can give the order central government that is okay fine so 2 किसमे बच्चों section तुमारे 80 सम्पिचर में आता है satisfaction तुमारे बच्चों तुमारे बच्चों तुमारे बच्चों तुमारे नहीं पता है या फिर दिर सम error or omission okay but कब on being satisfied that such a lapse of accidental or due to inadvertence make the mistake or not in the nature of you can say harmful in the interest of creditors creditors को कुछ दुक्सान नही है or genuine गलती है तुमारे बच्चों अगरे सफो्वाइस नहीं तुमारे तुमारे नहीं का तुमारे गल्मारें तुमारे है then they can give the extension application for condition of delay or rectification but you can be done in CAG8 that is also okay okay so instrument for charge satisfaction is not filled within 300 days ROC can register the same only if the delay is the delay बच्छो माफ करवाया है किसने माफ करवाया है बच्छो गवर्मेंट है Central Government है सम्झा बच्छो यहां तख बोलो सब्लो there are two reasons by which you can apply to the government section 87 के अंदर Rectification कैसे बच्छो पहला वाला satisfaction तुमने टाइम में नहीं बताया या जुसर वाला बच्छो क्या जो भी ROC कर रहे जिसेर उसमें कुछ गलतिया है तुमको उसको rectify करवाना है Dental या और CJ को ठीक लगा तुम देकरें पास्टर अप्रोप्रेट ओडर के देएस हमको यह record पे लेना है fine everybody अरे बोलो हाँ बड़े क्या आगे Q1 देखे हम लों question answers बच्छो कुछ direct question देखते है बाकी के question दो अवराल देख लेते हैं हम लोग यहां पर study material से फटा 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 Okay How will a copy of an instrument evidencing creation of charge and required to be filed with ROC be verified तो को बोला तो उसको direct question आता है Section 77 की भी starting में यही है That depends on whether assets are in India और assets are outside India कुछ समझ रहा कि नहीं समझ रहा है हाँ तो कौन कौन director, CS Company seal था बच्छो अगर तुमारे property आउट्स इंडिया रहा तो है ना and charge holder और any interest person था वो सब था तुमारे चेक करो इसको please थोड़ा सो उनको बाहर करना पड़ेगा Property outside India है तो common seal, company seal आता है Okay India में रहा तो चेक करो Okay everybody So outside India under the seal if any or under the hand of any director or CS of the company or an authorized officer of the charge holder or बच्छो under the hand of some person other than the company who is interested in the mortgage or charge in case of property situation in India तो क्या कर बच्छों चल सकता है Certificate issued under the hand of any director or CS or an authorized officer of the charge holder Yes वैसा बच्छों verify वो हो जाएगा वो instrument की बात करें जो हमको submit करना है ROC को या जा रहा है ना ROC को submit करना वरता है बच्छों हमको ठीक है Briefly explain provisions as enforced by companies and so and so वाना charge created before Before आया बच्छो 211-18 is not registered within prescribed period of 30 days तो before amendment बच्छों क्या था 30 और 300 था and after amendment क्या आया है 30, 30, 60 आया है चेक आगे बड़े हम लो 30 days है ना बच्छो 30 days हुआ तो बच्छों हम लो किते है within 300 days of subscription को करना पड़ेगा apply यह चलियो यह चलियो then if the registration is not made within extended period of 300 days also it shall be made within 6 months from 218 वो होगे तुमारा of prescribed additional fees है लो तो maximum जो उसके आगे 6 मान आधा जैस चलियो and it's provided that different fees भी प्रिसक्राइफ for different classes of companies okay everybody for charges created before 211, 18 जैस चलियो so 30 plus 300 days plus तमारin जो cut-off जो जो देट से से रवा से मुझम कितना, विदिन 6 मॉठ्स, ओक एरबड़ी, विए भी जाइम तुम्हारा चला गया है न, है न, अंडर्चुटुड, दिफान दर्म चाज, फरसे तुम्हारा है तुम्हारा दिर्ट क्वेश्चन, चार्ज तुम्हारा बच्च क्या राइट? लीन अजर सेक्यूरिटी है न? इंक्लूद समार्ट गेज यह तुम्हारा डिफरेशन तुमको याग रखना चाहिए और उसे एक्समें पनिश्मेंट फॉर दिफॉल्ट तुम बच्च दिमाग लगा सत्तों कि क्या चलेगा क्या नहीं यावे इन अवे बच्च तुमको भायाट करकी आंसर दे करना ही है भायाट मतलब येस यह रांसर आशुबी असमुच अ पॉफेट अस पॉफेट अस पॉफेट अस पॉसिब एसले अवे बड़ी बराबर के नहीं आगे बड़े हम लोग पनिश्मेंट फॉर काट्राइवेंश्टिन एटेसिक्स लास वाला सेक्षिन ना जो आपने देखा अभी ठीक है कंपर कितना बच्च पनल्टी फाइव लाक्स OID के ओपर कितना 50,000 और अगर विलफुली कुछ किया रहेगा तो 447 टाइम पास है बचो इसक्वेश्टन है बड़ प्लीज याद रखो ओके आंसर मत देखो लड़ एससी देख्वेश्टिन रिनिकाशो रखुप्स and detergents limited realized on 2nd May that the particulars are charged created on 12th March in favor of a bank who are not registered with the ROC. What procedure should the company follow to get the charge registered? Would the procedure be different if the charge realized, if the company realizes its mistake of not registering on 7th June, उनको समझातो हो इस दो सेकेंड में एक्स्प्रेंद विद रेलेवेंट प्रोजिए सब टाइम पास है बच्छो बेसिकली क्या है उनको स्टोरी पता है 77 दुखो लिखना है याप है 12th March हाई है ना तुम्हारे मार्च में बच्छो 31 डेज तुम्हारे इपरिल हा या ना और वे ले रहा है बच्छो 11th SS मैं में ले रहा हूं यास और नो तो tell me the question is अगर उसको 2nd May को समझता है जालम उसके 20 में दिया है अगर उसकेंड में में समझता है बच्छो which fees do they have to pay अगर उनको 2nd May को समझा है और उनको रिशर करवा लाहा है तो which fees do they have to pay what type of fees correct बच्चो कैसे आएगा एड विलरम नहीं आएगा बच्चो ऐसे कर रहे तुम लोग एड विलरम कब आता है 60 देस के बाद आता है न नलाय को बाई चार्ज कब क्रियेड हुआ है 12 मार्च को तो 12 मार्च टू एपरिल मैं 12 11 एपरिल पकड़ो जो भी रहेगा यह तुम्हारा नॉर्मल फीस अरे हाँ यह न यहां से लेकर यहां तक बच्चो और अडिशनल फीस और इसके आगे बच्चो विदिन 60 डेस लिखूंगा मैं तो लिख देना क्या बोलते जून एंड जुलाई है न मैं लिख रहो बच्चो 11 जुलाई एड वलोरम उसके आगे क्या गवर्मेंट का अपरोल लगेगा तुमको फिर समझा बच्चो एवरिबड़ी हा न वह भी दिया तुमको क्या दिया है अगर उनको साथ जून को उनको गलती समझती तो तो गया साथ जून के लिख बच्चो आप देन आप तो पे वाट एड वलोरम फीस ठीक है या क्लियर देलिया तो अफ्टर वर्टू 11-18 वगर वगर उसके रूल इतना है 30 days नहीं किया तो additional 30 days है ना by being additional fees then they should immediately file अगर अगर जो भी हो गया रहेगा तो additional 60 days तो उसके लिए हम कहां पे गया है वो add वलोरम फीस 11th में लिया उनको 11th में correct उसके बाद 11th में क्या को बच्चो लगता दोंगो add वलोरम फीस sorry everybody anthrax purchased a commercial property in delhi mr anthrax belonging to nrt limited after entering into agreement with the company on time of registration property ख़ीद रहा हो ठीक है वो उसके inability to get the title deed transfer in his name saying that he ought to have knowledge charge dedicated on the property of the company expectations of the contention of Nrt is correct answer is Yes Nrt तमासी किया है but can Nrt give him the ownership बच्चो? No समझा ना सभी को everybody नहीं समझा देखो अंतरीश प्रॉपर्टी खरीदना जाता है NRT Limited से हां रहे है न after entering into an agreement with the company फिर फिल अग्रीमेंट किया है agreement to sell जितन सेल करने की बात आई registration करने की बात आई तो अंतरीश मतलब बायर को समझा की टाइटल मतलब ownership of the company is not free प्रापरटी को पर क्या है चार्ज है गुड और कमपनी ने बोला कि हम तुमको ओनर्शिप नहीं दे पाएंगे कि चर्ज रिखियर कुणकी तुम्हारा चार्ज रिशिपर होता है पुपिलिक नॉलच तुम्हारा चार्ज रिश्चर होता है इत पब्लिक कौनएच उसको चेक करना चाहिए था Okay, so yes, check section 80. Any person acquiring such property or assets or any share or interest therein shall be deemed to have notice of charge from the date of such registration. Section 80 ने क्या अब क्लारिफाई किया कि if any person acquires a property so and so जिसके पर charge already registered है it would be deemed to inka completely वो knowledge था या ने वो यू शुद आव नून बच्चो और उस्ते केरफल रहना चाहिए the property खरित वक और असे verify करवाना चाहिए था या ना कि उसके पर already charged था या नहीं. Clear? And should have verified beforehand that NIT Limited had already created a charge on the property. So in view of the above the contention of the company is correct. आगे बढू में बच्चो? आगे बढ़ते हैं. ठीक है रेडी बच्चो? जान देना. ABC Limited created a charge in favor of OK Bank. The charge was due to register. Later the bank enhanced the facility by another 20 crores. Due to internet intense this modification in the original charge was not registered. Advise the company as to the course of action to be pursued in this regard. तो 79 के बात कर रहे हैं कि हम लोग बच्चो? 79 ना. 77, 78, 79. Modification of charge के बात कर रहे हैं. तो कि ये charge register ये जो enhanced जो भी है उसको register कर वाओ. है ना बच्चो? आगे लिया हूँ? आगे जो हूँ मैं? ना. Okay. Sorry. The company is advised to immediately file an application for rectification. Okay. पहले तो रैठीफिकेशन. अजरे लोग टो रोगे जो रोगे तो चजी ने च्ची ए तो सीजी. Under section 87. Okay. 87 वाला कुछन निकल का बच्छो हे तो Modification वाला निकला ही नी 87 एंपर्स Government to order Ratification of Registration of Charges in the following cases, कभ there was an omission in giving intimation to registrar with respect to payment or satisfaction of charge within specific time or whether it was omission or misstatement of any particulars in any filing in any filing previously made to the register in any filing previously made to the register such filing may relate to any charge or any modification or charge or with respect to any memorandum of satisfaction or other entry made as per section under section 82 or even section 83 before directing that time for giving intimation or payment of satisfaction shall be extended the CG needs to be satisfied that default was accidental or due to inner inheritance or बच्च उसके वज़े से इसको कुसमी नुकसान नहीं हो रहा है the application form number what CHE8 shall be filed by company or any indirect person therefore even OK bank can proceed in 87 the order of rectification shall be made by the CG on such terms and conditions as it deems just and expedient मतलब गवर्मेंट अपने इसाफ से बच्छों order pass करो सती है कि कितने जल्दी करना है क्या क्या करना है and all of that. They can give the order, customized order on such terms and conditions, ठीक है? हमार कुछ रहा का था 87 में? 87 में हमको wordings देखने पर, okay? Just a minute. 87, empower the CG to order register of charges in the following cases. there was omission in giving intervention to ROC with respect to payment of voting रहुँ हो चुका? हाँ, यह एक तुम्हार था इदर. Sorry, when there was omission or misstatement of any particulars in any filing previously made to the register, registrar. Search filing may relate to any charge or modification of charge, वो भी हो सकता है. उन्हें बच्छों वैसे क्वैसे answer चापाई, दिकरना है तुमको यहाँ पे? वैसे क्वैसे क्वैसे? है ना everybody, okay? Direct question as much as possible, same to same answer दो, जो भी तुम्हारे study model में है, okay? या फिर तुम्हारा model answer में है, ठीक है? अगे बड़े हम लोग? Okay. अगे बड़े बच्छों? Okay. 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 Ranjit, acquired a property from ABC Limited which was mortgage to okay bank. 79 अभी आगे पक्के से बच्छों? पक्के से आगे 79? When you are buying a property, या ना? He settled the dues to okay bank in full payment कर दिया, वा. And the same was registered to sub-registrar who has noted that mortgage has been settled. तुम्हारा satisfaction हो चुका? But neither the company nor okay bank has filed details of charge satisfaction. तो company भी नहीं कही और किसे ने उसको intimate bank भी नहीं कही बच्छों? तो कोई और भी खर सकता है? हाँ. कौन? Ranjit, sorry, Ranjit नहीं. ABC Bank Limited or okay bank, दोनो नहीं कहे? Who can go? Ranjit can go. पापा Ranjit, हाँ है ना बच्छो. Ranjit can go. Yes, चलिया? Company नहीं जाना चाहिए था, especially section 82 ना? अगर ABC company नहीं जा रही है, तो third party can go, बच्छों, under section 83. Yes, चलिया, all of you? पक्का? But neither the company nor okay bank has filed particulars, of satisfaction of charge with the registrar of companies, with the registrar of companies. Can Mr. Ranjit approach the registrar and seek any relief in this regard? Okay everybody? Yes? तो वही वाला, कौन? Ranjit approach the ROC and seek relief. All right. उसको क्या relief चाहिए है? and show evidence to his satisfaction of charge, कि charge खतम हो चुका है and satisfied and request the ROC to enter a memorandum of satisfaction, noting the release of charge. तो Ranjit खुच जा सकता है? हाँ या न? Yes. 3rd party Ranjit can go. ADC का बच्चो तुमारा story. ROC can make entry of satisfaction even if no intimation has been received by him from the company. Okay everybody? उसको बस evidence चाहिए, but important. कि debt जो था तुमारा, वो satisfy हुआ है in full or part. Okay everybody? तो उसका इंटर कर सकता है उसके register में. The debt has been satisfied in the whole or in part. और part of the property or undertaking has been released. तो भी हो गया. यह समझा है न? ROC can make this step in spite कि company नहीं बताया तो भी. Okay all of you? और आरसी खुद. दोनों parties को बत्राएगी within 30 days. दोनों parties को हौन? Bank and the company also. Boring company. original borrowing company. CAGB तुमारा बच्चो क्या था? Certificate of Satisfaction of Charge. हाँ है न? Certificate of Satisfaction of Charge. Rundleer all of you? Yes? इसकी Q&A करो और MTB, RTP, कुछ मच छोडो. बहुत छोड़े section बहुत छोड़े chapter वैसे ही generally. है न? All of you? Fine? Okay? तो यह भी तुमार बच्चो चार्ज भी तुमार बच्चो चार्ज भी तुमार बच्चो चार्ज भी तुमार बच्चो चार्टर खत्ब. है न? Everybody? Yes? Yes. Video को बच्चो बच्चो से लाइक कर देना. Subscribe कर दो channel को. Please keep on sharing this video with all of your friends. It gives me lots of motivation to keep on continuing with this free content. All right. So thank you so much guys. Like कर दो. Take care. Bye bye. Good night. Bye bye. All the best.